अपनी आँख बंद करो और अपनी क्रश को इमेजिन करो। अगर मैं कहूँ कि वो लड़की आज के बाद आपको खुद मैसेज करेगी, खुद कॉल करेगी, चौबीसों घंटे आपको भाव देगी, आपसे बात करना चाहेगी, तो आपको कितना मजा आएगा। नहीं, हंसो मत, इस वीडियो में ये सच होने वाला है। अगर सच नहीं हुआ ना, वापस से इस वीडियो में आना, कमेंट सेक्शन में गाली बक के जाना, मैं कुछ भी नहीं कहूंगा। मुझे इतना भरोसा है इन ट्रिक्स पे। सबसे पहली ट्रिक है be a head turner. Head turner किसे कहते हैं कि आप किसी से मुलाकात करके गए या ऐसे ही आप कहीं घूमने चले गए और आपको कोई लड़की दिखी, आप सामने से निकल गए और एक बार पीछे मुड़ के ज़रूर देखा, तो आप पीछे मुड़ के उसी लड़की को देखते हो जो आपको भा जाती है, और यही काम आपको इस लड़की के साथ करना है। जब भी आप इससे बात करो तो आपको इतना अच्छा एक्सपीरियंस उस लड़की को देना है, यानी अपनी क्रश को देना है कि जब वो आपको छोड़कर जाए तो एक बार पीछे मुड़ के ज़रूर देखे, और जब लड़की ऐसा कर दे तो समझ जाओ लड़की हो गई है सेट। लेकिन करना ये बहुत आसान होता नहीं है। आपको इसके लिए बहुत अच्छी कॉन्वर्जेशन स्किल्स रखनी पड़ेंगी, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस देना पड़ेगा, सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा करना पड़ेगा, और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, आपको दिखना अच्छा पड़ेगा। आप लड़की के सेंस ऑफ ह्यूमर को देख के मुड़ते हो क्या? नहीं। या उसके अंदर की पर्सनैलिटी को देख के? नहीं। आप देखते हो उसकी हॉटनेस, आप देखते हो कितनी माल लग रही है, आप बोलते हो कि क्या लग रही थी भाई, पीछे मुड़कर जरूर देखना बनता है। खुद भी देखते हो और दूसरों को भी दिखवा दो, भाई भाई देख देख क्या लग रही है भाई, मस्त लग रही है। खुद के लिए ऐसा क्यों नहीं करते? अच्छे दिखो, बियर्ड सेट करवाओ, हेयर कट करवाओ, अच्छे कपड़े पहनो। आप जैसे हो जैसे नहीं मुझे नहीं पता भाई, काले कलूटे, ऊपर नीचे, छोटे मोटे बड़े, मुझे नहीं पता भाई तुम कैसे हो, बुरा मत मानना, तुम्हें भी पता है तुम कैसे हो, लेकिन जैसे हो कम से कम उसमें तो अच्छा दिख जाओ भाई। हम वैसे ही चूतिए से लगते हैं, अगर हम अच्छे कपड़े भी नहीं पहनेंगे तो हमारा कुछ भी नहीं होने वाला। दूसरे यहाँ पर पॉइंट है स्मेल इररिजेस्टिबल। आपको ऐसा स्मेल करना है ना, आपको इतना अच्छा फ्रेग्रेंस वियर करना है ना कि लड़की आपके पास आते एक बार को वाह क्या बात है, ये जरूर कर दे। आपके साथ भी होता होगा ना, आप कहीं गए रैंडम जगह पे और आपको आसपास इतनी प्यारी स्मेल आई कि आपने एक बार स्निफ जरूर किया कि वाह भाई वाह कौन ही है यार, मजा आ गया, आपकी आंखें अपने आप बंद हो जाती हैं। और इसके पीछे की साइकोलॉजी को जब तुम समझोगे तो आपको समझ में आएगा कि एक स्मेल इंसान को सेक्सी बना देती है, एक स्मेल इंसान का मूड बना देती है। इसीलिए जब भी आप किसी ऐसी जगह पर जाते हो जहां पर अच्छी स्मेल आती है तो आपका मूड अपने आप बनना शुरू हो जाता है। आपको एक अच्छा फ्रेग्रेंस वियर करना है, एक अच्छा डिओड्रेंट ले लो मेरे भाई, सौ डेढ़ सौ के चक्कर में मत पड़ो, चार सौ पाँच सौ लगा दो, कम से कम बंदी बन जाएगी आपकी, girlfriend बन जाएगी, ऐसे प्यासे नहीं मरोगे। थर्ड पॉइंट यहाँ पर है ऑलवेज वियर ए स्माइल। कपड़े अच्छे पहन लोगे, डीओ अच्छा पहन लोगे, स्माइल कब अच्छी पहनोगे भाई? कब करोगे स्माइल? कहाँ लेके जाओगे स्माइल? जब मर जाओगे तब स्माइल करते करते जला जाओगे क्या? कर ले मेरे भाई स्माइल, हंस लिया अगर लड़की को देख के, लेकिन तुम हंसते नहीं हो, तुम घूर के और उसके बाद ऐसी गंदी स्माइल करते हो ना कि भाई मतलब खा जाओगे तुम, अभी पकड़ के बस कर दोगे काम। ऐसे नहीं करना होता, स्माइल करो, प्यारे से स्माइल करो, एक अच्छा सा डिसेंट सा होना चाहिए बंदा यार। लड़की को ऐसा भी नहीं लगे कि आके खाई जाओगे, और लड़की को ऐसा ही नहीं लगे कि भाई कतई दरिंदा है तो स्माइल करता ही नहीं है।
फोर्थ पॉइंट यहाँ पर आपको ध्यान देना है, excel at something to impress. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तुम कुछ भी कर लो, जब तक ये नहीं करोगे ना तब तक तुम लड़की को नहीं पटा सकते। तुम सब कुछ करो लेकिन तुम्हारे पास एक कोई ऐसा टैलेंट जरूर होना चाहिए जो कि जब लड़की को आप दिखाओ तो लड़की इंप्रेस हो ही जाए। ये आपका कहता है ना कि मतलब one of the biggest points होना चाहिए, बिगेस्ट पर्क्स होना चाहिए, यूएसपी होना चाहिए। जैसे कि अगर मुझे आप पूछोगे कि मेरे पास यूएसपी क्या है तो मैं बोल दूंगा कि मैं थोड़ा बहुत सिंगिंग करके लड़की को सेट कर लूंगा। मैं कह सकता हूं कि भाई थोड़ी बहुत कम्युनिकेशन स्किल्स से मैं लड़की को सेट कर दूंगा। मैं कह सकता हूं कि मैं एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी ये थोड़ी बहुत आती है उससे लड़की को इंप्रेस कर लूंगा। तुम्हारे पास ऐसा क्या है जिससे तुम लड़की को इंप्रेस कर लो? या तो तुम्हारे पास पैसा ही अंधाधुंध पड़ा है कि भाई पैसे के जोर पर लड़की को इंप्रेस कर लूंगा, वो भी एक टैलेंट है, नो डाउट। तुम कह लो कि भाई मैं इतना अच्छा उससे बात कर लूंगा कि लड़की कतई पागल हो जाएगी, या तुम्हारा सेंस ऑफ ह्यूमर ही इतना अच्छा है कि लड़की को हंसा हंसा के सेट कर लोगे। कुछ ऐसा पॉइंट तुम्हारे पास होना चाहिए। कमेंट सेक्शन में बताओ तुम्हारे पास ऐसा कौन सा पॉइंट है। सोचो और कुछ भी लिखो जो कि तुम्हें लगता है ये टैलेंट मैंने दिखा दी तो लड़की सेट है। हो सकता है तुम क्रिकेट में अच्छे हो, फुटबॉल में अच्छे हो, तुम डांस अच्छा करते हो, तुम पेंटिंग अच्छी करते हो, स्केचिंग अच्छी करते हो, कोई भी यूनिक टैलेंट हो, वो टैलेंट होना चाहिए। फिफ्थ यहां पर पॉइंट है बी फ्रेंड्स विद हिम और हर। कभी भी लड़की को पटाने की कोशिश मत करो। सिंपल सी चीज है, लड़की को पटाना नहीं है। जब तुम नहीं पटाते तब लड़की पट जाती है, और जब तुम पटाने के पीछे भागते हो तो लड़की नहीं पटती। ये एक ऐसी चीज है जिसको तुम कभी समझ ही नहीं पाओगे। जब भी तुम किसी लड़की के पीछे पड़ोगे वो लड़की कभी तुम्हारे पीछे नहीं पड़ेगी। ये एक ऐसी साइकोलॉजी है जिसको तुम समझ पाओगे ही नहीं। ये इसी तरीके से काम करती है कि कोई इंसान आए और बोले कि एक, एक किलो लड्डू है, इसको खा लो। तुम सोचो कि एक किलो लड्डू खा लूं, पक्का जहर मिलाया होगा इसने, पक्का भाई जादू टोना, मैं नहीं, नहीं मेरे को नहीं चाहिए, लेके जाओ, वापस लेके जाओ। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि फ्री की चीज़ की किसी को कदर नहीं होती। वो इंसान सोचता है लड्डू में जहर मिला दिया होगा। तुम जब फ्री में लड़की को भाव देते हो तो लड़की सोचती है कुछ तो टॉक्सिसिटी होगी, पक्का ये कुछ ना कुछ करना चाहता है, कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है, इतना भाव क्यों दे रहा है। इसीलिए लड़कियों को फ्री के भाव पसंद नहीं आते। लड़की अगर कुछ अच्छा कर रही है तो उसको भाव दो, लड़की अच्छी दिख रही है तो कॉम्प्लीमेंट करो, लड़की की बातें अच्छी हैं तो कॉम्प्लीमेंट दो। फालतू में भाव क्यों देते हो, फालतू में उसके पीछे क्यों पड़ते हो? लड़की को अर्न करने दो आपकी अटेंशन। जब तक उसको अर्न नहीं करने दोगे लड़की आपको भाव नहीं देगी, नहीं देगी, नहीं देगी। और नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको मिस्टीरियस प्ले करना है। आपको एक ऐसा इंसान बनना है जिसको भगवान विष्णु जी भी आके अगर समझना चाहे ना तो नहीं समझ सकते। ऐसा इंसान बनना है जो कभी बोरिंग हो जाता है, जो कभी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है, जो बहुत अच्छे से बात करता है लेकिन बिल्कुल अच्छे से बात नहीं करता, जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है लेकिन बहुत ज़्यादा गरीब भी है, जो जानने को सब कुछ जानता है वैसे कुछ भी नहीं जानता। आपको कंफ्यूज्ड पर्सनैलिटी बनना है। जब आप लड़की को समझ में नहीं आते तब आप लड़की को सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हो। अब आप बोलोगे भाई तो कुछ भी बोल रहा है, कुछ भी नहीं बोल रहा।
जो भी कोई सीरियल ऐसा होगा जहां पे कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होगा आपको, लड़की को वही सीरियल पसंद आता है। एक्चुअल में लड़कियों को भगवान ने ऐसा बनाया ना कि वो बच्चों को पाले, ठीक है, ऐसे ही बनाया भाई, बुरा मत मानना, ऐसे ही बनाया तो ऐसे ही है, मैं क्या बताऊं। तो लड़कियों को ना बड़ा अच्छा लगता है ट्रिक्स को सॉल्व करना, पजल्स को सॉल्व करना, कि लड़का कहाँ घूमने गया, क्या करने गया, कैसा दिख रहा है, वो परेशान क्यों है, वो अपने पति को भी ऐसे ही संभालती है। तो इसीलिए तुम कभी भी देख लेना, जो फीमेल, जो मादा होती है ना जानवरों में, वो बहुत चंचलाक होती है, वो सबसे ज़्यादा पावरफुल होती है। मर्द ऐसे ही होता है, वो ताकत ताकत रखते हैं। तो लड़कियों को ना कन्फ्यूजन बहुत पसंद आती है, चीज़ों को सॉल्व करना में बड़ा मज़ा आता है। तो आपको एक ऐसा प्रोजेक्ट बनना है जो कि अनसॉल्व्ड है, एक ऐसा पजल बनना है जिसको सॉल्व करने में लड़की को मज़ा आए। कोई गंदी आदत अपनी बताओ कि मैं बहुत स्मोक करता हूँ, मैं बहुत दारू पीता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा बोलना शुरू कर देता हूँ, मैं लोगों पे बहुत जल्दी ट्रस्ट कर लेता हूँ, लोग मेरे इमोशंस का मजाक उड़ाते हैं, लोग मेरा यूज़ करके चले जाते हैं। कुछ भी ऐसा दिखाओ जहाँ पे लड़की आपके लिए सिंपैथी फील करे। लेकिन वो सिंपैथी इसलिए नहीं होनी चाहिए कि मैं क्या करूँ, मैं तो क्या, ऐसे नहीं करना। बिल्कुल पावरफुल तरीके से कह रहे लोग तो मेरा मजाक उड़ा के चले जाता है, मैं तो बात ही नहीं करता लोगों से। लड़की बोलेगी नहीं बात किया करो, लोगों को समझो, लड़की को ज्ञान देने दो। जिस दिन लड़की अपना ज्ञान देगी उस दिन लड़की अपना ज्ञान देगी, समझ रहे हो ना। लड़की को पटाना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है, बस आपको सही तरीके से सही जगह पर सही काम करना पड़ता है। हर तरफ लड़की के लिए सब कुछ कर देने में कुछ भी नहीं होगा। आप लड़की के लिए सब कुछ कर दोगे कुछ भी नहीं होगा। जो ये मूवीज़ में दिखाया जाता है, जो ये सीरीज़ में दिखाया जाता है, वो सब फेक है, वो सब फ्रॉड है। और एक बोनस टिप आपको मैं देना चाहूँगा कि कभी भी लड़की की ब्यूटी पे मत मरो, मत मरो, मत मरो। तुम पता है लड़की क्यों नहीं पटा पाते? क्योंकि आपको वो लड़की पसंद आती है जो सबसे टॉप क्लास की होती है, और सीधे मुंह पे कहूँ बुरा मत मानना, जो तुम्हारी औकात के बाहर की लड़की होती है। क्यों ऐसी लड़की के पीछे पड़ते हो? कभी गर्लफ्रेंड बनाई नहीं है, लेकिन गर्लफ्रेंड ऐसी चाहिए हाई फाई। कभी नौकरी करी नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन नौकरी भी चाहिए तो पचास हज़ार महीने वाली, एक लाख महीने वाली, भाई कहाँ से मिलेगी? तीस हज़ार की पकड़ लो, नहीं मिल रही बीस हज़ार की पकड़ लो, अरे नहीं मिल रही पंद्रह हज़ार की पकड़ लो। शुरुआत तो करो, एक्सपीरियंस तो लेकर आओ। जब एक्सपीरियंस हो जाए तो ये जॉब छोड़ देना, अगली में स्विच कर लेना। अरे मैं नहीं कह रहा छोड़ देना, अपने आप छूट जाएगी, समझ रहे हो। अगले में जाना, तीस पे जाना, चालीस पे जाना, अगले बार एक लाख महीने पे जाना। एक समय ऐसा आएगा जहां दो लाख महीने का बनाओगे, बनाओगे या नहीं बनाओगे? लेकिन कब? जब एक्सपीरियंस लेके जाओगे। अपने ईगो पे बैठे रहोगे कि लड़की चाहिए यही फिगर वाली लड़की चाहिए, गोरी लड़की चाहिए, लंबी लड़की चाहिए, वही मस्त दिखने वाली, ऐसे नहीं होता। उसके लिए पहले तुम्हें अच्छा बनना पड़ता है, पैसे कमाने पड़ते हैं, अपने आप की सक्सेस दिखानी पड़ती है, अपने आप का एक्सपीरियंस दिखाना पड़ता है, कम्युनिकेशन स्किल्स दिखानी पड़ती है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वीडियो दे रखी है, उसमें प्रॉपर बताया गया है कि जब वो काम आप करोगे, लड़की कोई भी होगी ना, खुद आपको आके प्रपोज करेगी। जरूर देखना उस वीडियो को।